Welcome everyone. तो हम लोग जो 10 यूनिट्स प्रिपेयर करेंगे इस बार February में जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए हम लोग 10 यूनिट्स प्रिपेयर करेंगे। तो आज का अगर सबसे पहला यूनिट देखा जाए तो आज सबसे पहले जो यूनिट है वो हम लोग करेंगे teaching aptitude का, और हमारा टेंथ यूनिट जो है वो अगले महीने में 17 तारीख तक दसवां यूनिट जो है उससे हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो आप लोग का टेन यूनिट्स कंप्लीट कर लेंगे हम लोग विद द PYQs। इस लेक्चर के अगर आपको PDF चाहिए तो टेलीग्राम चैनल Impactica Klasse में जाके आप PDF को डाउनलोड कर सकते हैं और खुद से पढ़ाई भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले कुछ बहुत कॉमन PYQs है जो कि आपको चैप्टर नहीं पढ़ना है, ऐसे ही आप अपनी कॉमन नॉलेज से इनका आंसर्स दे सकते हैं। तो कुछ PYQs को पहले प्रैक्टिस करेंगे चैप्टर स्टार्ट होने से पहले, और उसके बाद चैप्टर के बारे में और भी पढ़ाई करेंगे और डिटेल्स में देखेंगे। तो पहला PYQ देखिए क्या है, effectiveness of teaching has to be जज इन टर्म्स ऑफ, मतलब एक अच्छे टीचर को क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स रहना चाहिए। आपके सामने चार ऑप्शंस दिए जाएंगे, उसमें से एक ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना होगा। याद रखिए हर एक क्वेश्चन के दो मार्क्स है और इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो ये देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहले आप लोग इंग्लिश में देख लीजिए आराम से, फिर हम लोग इसी क्वेश्चन को हिंदी में देखेंगे। तो चलिए इसको हिंदी में देखते हैं। आपके क्वेश्चन पेपर में भी हिंदी और इंग्लिश का ऑप्शन मिलेगा, आप चाहे तो हिंदी में भी देख सकते हैं या फिर आप चाहे तो इंग्लिश में भी देख पाएंगे। तो इसका अगर सही ऑप्शन देखा जाए, effectiveness of teaching has to be जज इन टर्म्स ऑफ, तो option C learning outcomes of students, मतलब जो आपके छात्र छात्री हैं उन्होंने पढ़ाई कितना किया है, उनको कितना समझ में आया है, वही है लर्निंग आउटकम्स। तो आपकी एडुकेशन, आपका टीचिंग उसी से दिखाया जाता है कि आपके स्टूडेंट्स कितने ज़्यादा सक्सेसफुल है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आप लोग को पता ही है कि कम्युनिकेशन स्किल एक टीचर के लिए कितने इंपॉर्टेंट होता है, और कम्युनिकेशन का बिल्कुल एक सेपरेट चैप्टर है जो कि है यूनिट फोर। तो यहाँ पर कम्युनिकेशन के बारे में पूछा गया है।
तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपको एग्जाम में आ सकते हैं जो कि आप बहुत ही कॉमन आइडिया से लगा सकते हो। इसके लिए आपको यूनिट प्रिपेयर नहीं करना होगा और अपने आइडिया से आप इनका आंसर दे सकते हो। तो इसका आंसर अगर देखा जाए तो ये होगा option C, artful pauses. Artful pauses मतलब का क्या होता है, जैसे कि आप कोई लाइन पढ़ाई कर रहे हो तो उसके बीच में अगर फुल स्टॉप रहा तो फिर आप रुक जाओगे, अगर कॉमा रहा तो हल्का एक ब्रेक लोगे। इन्हीं को कहा जाता है आर्टफुल पॉसेस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is required for good teaching. ये वही क्वेश्चन है कि एक अच्छे टीचर के पास क्या-क्या होना चाहिए। चैप्टर का नाम ही आपको पता है कि teaching aptitude है, तो यहाँ पर हम लोग वही पढ़ेंगे कि एक अच्छे टीचर में क्या-क्या क्वालिटीज रहना चाहिए और स्टूडेंट्स कैसे होते हैं जिनको डिफरेंट सिचुएशंस में डिफरेंट तरीके से हैंडल किया जाता है। तो यहाँ पर अगर सही आंसर हुआ तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, डायग्नोसिस। डायग्नोसिस का मतलब क्या होता है, टीचर को समझना चाहिए कि कौन से स्टूडेंट का क्या प्रॉब्लम है, उसके अनुसार उसको सॉल्यूशन देना चाहिए। तो ये हो गया ऑप्शन ए। फिर देखिए अगला क्वेश्चन भी है, a good teacher is one who. Option A है gives useful information, option B है explains concept and principles, option C है gives printed notes to student और ऑप्शन डी है इंस्पायर स्टूडेंट टू लर्न। इसका ऑप्शन देख लीजिए, good teacher is one. Option A में गिव्स यूजफुल इंफॉर्मेशन, बी में explains concept and principle, C में gives printed notes to student, option D में इंस्पायर स्टूडेंट टू लर्न। इसका सही आंसर क्या होगा, option D, inspire student to learn. देखिए आप अगर मेरा वीडियो देखेंगे उसके बाद आप खुद से पढ़ाई करेंगे तभी मेरा वीडियो बनाने का और इस वीडियो का जो मतलब है वो सफल हुआ। अगर आप वीडियो देख के बंद कर देंगे, फिर दूसरे कोई वीडियोस देखने स्टार्ट करेंगे या फिर सो के बैठ के अपना टाइम पास करेंगे तो फिर इस वीडियो का कोई मतलब नहीं है। अगर आप लोग पढ़ाई में सीरियस है तभी आपने ये वीडियो देखा है और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग खुद से एक बार जो PYQs है उनको प्रैक्टिस कीजिए, आपको पता चलेगा ये वीडियो आपके लिए कितना ज़्यादा यूजफुल है।
तो चलिए अब चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इफेक्टिव टीचर। इफेक्टिव टीचर मतलब क्या होता है? एक अच्छे टीचर, तो अच्छे टीचर के अंदर क्या क्या क्वालिटीज होना चाहिए, क्या कैरेक्टरिस्टिक होता है जो एक टीचर को अच्छा बनाता है। तो पहला है आपका गुड सब्जेक्ट नॉलेज। देखिए, आप कोई भी सब्जेक्ट अगर पढ़ा रहे हैं तो सब्जेक्ट में आपको अच्छे से नॉलेज रहना पड़ेगा। जैसे कि असिस्टेंट प्रोफेसर होने के लिए क्या होता है, नेट पास करना पड़ता है। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए क्या होता है, पीएचडी करना पड़ता है आपको सब्जेक्ट में। मतलब सब्जेक्ट का आपको एक अच्छा नॉलेज रहना चाहिए, तभी आप जाके एक अच्छे टीचर बनते हो। फिर है आपका encourages learners ability to think. मतलब आप कोई चीज़ के बारे में जब पढ़ाई करोगे तब ये होना चाहिए कि आपको सोचना चाहिए उस सब्जेक्ट के बारे में। जैसा पहले हम लोग ने PYQs किया, उन PYQs पे आपने पहले कुछ नहीं पढ़ा था, पर आपने अपने कॉमन नॉलेज से सोचा उनके बारे में डिटेल्स में और उसी से आपने सॉल्यूशन निकाला है। तो ये है encourages learners ability to think. फिर है आपका प्लान द कोर्स. देखिए, जो कोर्स है उसको मैंने एक सही तरीके से प्लान किया है। पहले कुछ PYQs दिए है, फिर है चैप्टर का पढ़ाई, फिर PYQs है। ऐसा मैंने कोर्स को प्लान किया है ताकि आप लोग के एग्जाम के लिए अच्छा हो। तो ये है प्लान्स द कोर्स. फिर है good sense of humour. Sense of humour रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एक टीचर के लिए। जैसे कि एक, एक इसका बहुत ही एक अच्छा एग्जाम्पल है खान सर। खान सर का कोई ना कोई वीडियो तो आपने देखा ही होगा, तो उनमें आप देखिएगा कि सर अपना सेंस ऑफ ह्यूमर कितने अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं ताकि उनका लेक्चर जो है वो इंटरेस्टिंग हो सके और स्टूडेंट्स उसे और भी ज़्यादा देखे। फिर है आपका इक्वल टू एवरीवन। यह तो बहुत ही बेसिक बात है कि एक टीचर को हमेशा सभी को इक्वल तरीके से देखना चाहिए, किसी के ऊपर पार्शियलिटी नहीं करना चाहिए, किसी को फेवर करे या किसी को हेट दे रहे, ये नहीं होना चाहिए। तो ये है इक्वल टू एवरीवन। फिर है हम लोग का टीचिंग एड्स। पहले समझते हैं टीचिंग एड्स का मतलब क्या होता है। टीचिंग एड का मतलब यही होता है कि टीचर को स्टूडेंट तक नॉलेज पहुंचाने में जो चीज़ टीचर की मदद करता है उसे कहा जाता है टीचिंग एड। जैसे देखिए यहाँ पर सामने मेरे लैपटॉप है, ये पेन टैब है, ये एक आपका स्टाइलस है, ये सब क्या हो गया, ये हो गया मेरा टीचिंग एड। क्यों? क्योंकि ये मुझे लेक्चर बनाने में, लेक्चर रिकॉर्ड करके आपको अपलोड करने में मदद कर रहा है। तो ये सारे हो गए आपके टीचिंग एड।
तो पहला टीचिंग एड अगर देखें तो अभी हम लोग देखेंगे क्या क्या टाइप्स होते हैं। तो पहला है आपका ऑडियो एड। ऑडियो एड का मतलब क्या होता है, जब हम लोग किसी की आवाज़ सुनते हैं और आवाज़ सुन के हम लोग को कोई नॉलेज मिलता है। जैसे आप लोग केबीसी में देखते होंगे कि कोई रिकॉर्डिंग चला दिया जाता है और फिर पूछा जाता है ये किसकी आवाज़ है या किसने गाना गाया है, या फिर आपने कोई फॉरेन लैंग्वेज का कोर्स लिया होगा तो उसमें आप लोग देखेंगे जैसे कि फ्रेंच की कोर्स में फ्रेंच जो लोग बोलते हैं उनकी रिकॉर्डिंग चला दिया जाता है और वहीं से हम लोग को फ्रेंच सीखना पड़ता है। तो ये हो गया आपका ऑडियो एड। फिर आते हैं आपके विजुअल एड्स। विजुअल एड्स मतलब क्या हो गया, आप अभी जो लेक्चर देख रहे हैं वही है prime example of visual aid. आप आपके सामने कोई लेक्चर देख रहे हो, उसी से आप सीख रहे हो, उसे कहा जाएगा विजुअल एड। जैसे कि आपका ब्लैक बोर्ड हो गया या फिर आपका कोई चार्ट हो गया जिसमें टाइप्स ऑफ एनिमल्स दिया गया, टाइप्स ऑफ वेजिटेबल्स, ये सब हो गया आपका विजुअल एड्स। फिर आता है आपका three dimensional aids. Three dimensional aids क्या हो गया, थ्री डायमेंशनल होता है थ्री डी ऑब्जेक्ट। जैसे कि हो गया आपका ग्लोब, जो ग्लोब से हम लोग वर्ल्ड का डिफरेंट पार्ट्स पढ़ते हैं कि कहाँ पर क्या है, या फिर डिफरेंट मॉडल्स, जैसे कि बायोलॉजी के लैब में ह्यूमन बॉडी रखा जाता था, एक प्लास्टिक का बनाया हुआ ह्यूमन बॉडी, जहाँ से हम लोग पढ़ते थे कि ह्यूमन बॉडी में लीवर कहाँ रहता है, हार्ट कहाँ रहता है, ये सब हो गया आपका थ्री डायमेंशनल एड। फिर आपका audio visual aids. Audio visual aids क्या हो गया, जिसमें आपका दोनों चीजों को कंबाइन कर दिया जाता है, ऑडियो एंड बोथ विजुअल। फिर आते हैं एक्टिविटी एड। एक्टिविटी एड्स का मतलब होता है जब हम लोग कोई काम करके कुछ चीजें सीखते हैं। जैसे कि बहुत सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में ड्रामा किए जाते हैं, शेक्सपियर के ड्रामास। फिर जैसे मेरे कॉलेज में हम लोग को शिमला ले जाया गया था ताकि हम लोग एडवेंचर टूरिज्म के बारे में सीख सके। तो ये सब हो गया आपका एक्टिविटी एड्स। फिर हम लोग कुछ टीचिंग टर्म्स के बारे में पढ़ेंगे। पहला है आपका पेडागॉगी। पेडागॉगी का मतलब क्या है, इसका मतलब है टीचर प्राइम काम करते हैं और स्टूडेंट्स का इन्वॉल्वमेंट उतना ज़्यादा नहीं होता है। जैसे टीचर ही पूरा लेक्चर बोलते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये इस क्लास में हो रहा है, इसे कहा जाएगा पेडागॉगी, जहाँ पर टीचर सब काम करते हैं और स्टूडेंट्स अपने हिसाब से अपने मर्जी से पढ़ाई को एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका पेडागॉगी। फिर आ गया आपका एंड्रोगॉगी। एंड्रोगॉगी में क्या होता है, इसमें स्टूडेंट मेन रोल प्ले करते हैं, जहाँ पर स्टूडेंट्स खुद से सीखते हैं, टीचर थोड़ी सी मदद करता है, पर ज़्यादातर पढ़ाई स्टूडेंट्स खुद से करते हैं। जैसे अगर इसका एग्जाम्पल लिया जाए तो मैं जैसे PDF आपका अपलोड करूंगा। फिर अगर कोई स्टूडेंट उस PDF को डाउनलोड करेगा और खुद से पढ़ाई करेगा तो वो क्या हो जाएगा, एंड्रोगॉगी। और ये लेक्चर क्या हो रहा है, ये हो रहा है पेडागॉगी। फिर है आपका ह्यूटागॉगी। ह्यूटागॉगी का मतलब क्या हुआ, ह्यूटागॉगी का मतलब है स्टूडेंट अगर कुछ सीखना चाहे और वो कंप्लीटली खुद से उस चीज़ को सीखे, यहाँ पर टीचर का कोई रोल ना हो। जैसे कि मान लीजिए आपको घर में ऑमलेट बनाना है, तो ऑमलेट जो बनाना है उसके लिए आप लोग क्या करेंगे, आप लोग कोई वीडियोस देख सकते हैं या फिर किताब से पढ़ सकते हैं कि ऑमलेट कैसे बनाना है, या फिर अपने घर में मम्मी से पूछ सकते हैं कि ऑमलेट कैसे बनाना है। तो ये क्या हो गया, ह्यूटागॉगी क्या है, आपका सेल्फ लर्निंग। तो आप जब खुद से कोई चीज़ सीखते हो वो हो गया आपका ह्यूटागॉगी। और एंड्रागॉगी क्या है, एंड्रागॉगी आपके टीचर का कुछ पार्ट रहता है पर मेनली स्टूडेंट्स रहते हैं। जैसे यहाँ पर आपको पर्टिकुलर पता है कौन से टेलीग्राम चैनल पे जाना है, कहाँ पर मुझे वीडियो कहाँ पर मुझे PDF को डाउनलोड करना है, तो ये हो गया आपका एंड्रागॉगी। और ह्यूटागॉगी स्टूडेंट कंप्लीट कंट्रोल लेता है, वो चाहे तो किताब से देख सकता है या फिर वीडियोस देख सकता है या फिर अपने घर वालों से भी पूछ सकता है। तो ये आपका ह्यूटागॉगी। फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी रिसेंट एग्जाम में 2019 और 20 से ये काफ़ी बार आता है, टीचिंग, ट्रेनिंग और आपके इंडक्ट्रिनेशन में डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहले समझते हैं टीचिंग क्या है। टीचिंग हम लोग जो कर रहे हैं, जिसका प्राइम एग्जाम्पल है कि मैं कुछ बता रहा हूँ, उससे आप लोग सीख रहे हैं, फिर आप लोग उस नॉलेज के बारे में सोच रहे हैं और उस नॉलेज को इम्प्लाई कर रहे हैं, तो ये हो गया आपका टीचिंग। फिर आते हैं हम लोग ट्रेनिंग पे। ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है, अगर यहाँ पर ट्रेनिंग होता है तो मैं कुछ बता रहा हूँ और आप उसको डायरेक्टली मान लेंगे, आप उसके बारे में ज़्यादा सोचेंगे नहीं और उसी काम को करेंगे जो मैं बता दूंगा, वो हो जाता है आपका ट्रेनिंग। आप सबने थ्री थ्री इडियट्स देखा होगा, उसमें आमिर खान का एक डायलॉग है जहाँ पर वो कहता है कि एक शेर भी हंटर के डर से सर्कस में खेल दिखा रहा है, पर उसको हम लोग वेल एडुकेटेड नहीं वेल ट्रेंड कहते हैं। तो ट्रेनिंग क्या है, जो हम लोग कोई चीज़ सीखते हैं पर उसके बारे में ज़्यादा कुछ सोचते नहीं है। फिर आखिर में आता है इंडोक्ट्रिनेशन। इंडोक्ट्रिनेशन का मतलब क्या हो गया, एक रूढ़िवादी सोच या फिर एक गलत सोच जो हम लोग को दे दिया जाता है और उसी सोच से बाहर हम लोग नहीं निकलते, उसे कहा जाता है इंडोक्ट्रिनेशन।
जैसे कि क्या हो गया, जैसे कि हम लोग अगर मान ले कि जितने लड़के हैं सभी खराब ड्राइवर है, जितने लड़के हैं सभी स्मोकिंग करते हैं, जितने हिंदू हैं सभी बुरे हैं, जितने मुस्लिम हैं सभी बुरे हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका इंडोक्ट्रिनेशन। ये गलत सोच आपके अंदर भर दी गई है और उसी सोच को आप पूरे दुनिया पे इम्प्लाई कर रहे हो। तो ये है डिफरेंस बिटवीन टीचिंग, ट्रेनिंग और इंडोक्ट्रिनेशन। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे levels of teaching. Levels of teaching अगर देखा जाए तो ये देखा गया कि स्टूडेंट्स के जैसे ही एज बढ़ते हैं और उनकी मैच्योरिटी इंक्रीज होती है तो हम लोग सभी स्टूडेंट्स को सेम तरीके से ट्रेनिंग नहीं दे सकते, सेम तरीके से टीचिंग मॉडल्स नहीं रख सकते। तो इसलिए इनको बनाया गया लेवल्स ऑफ टीचिंग कि जैसे हम लोग के एज इंक्रीज होगा हम लोग का ट्रेनिंग मॉडल भी, टीचिंग मॉडल और ट्रेनिंग मॉडल जो है उसको चेंज करना होगा। तो उसमें सबसे पहले अगर देखा जाए तो उसमें सबसे पहले आता है आपका ऑटोनॉमस डेवलपमेंट लेवल। ये हम लोग का पूरा बचपन में होता है, जब बचपन में हम लोग खुद से कोई चीज़ सीखते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी वेसल में पानी रखा हुआ है, पूरा गर्म पानी रखा हुआ है, तो एक बच्चा क्या करेगा, एक बच्चा उसको अपने उंगली से छू देगा, क्योंकि उससे नहीं पता है गर्म चीज़ छूने से क्या होता है। तो क्या होगा, उसका उंगली में गर्म लगेगा और इससे उससे पता चल जाएगा कि गर्म चीज़ छूने से हम लोग के हाथ में दर्द होता है और वहाँ पर जलन होता है, इसलिए गर्म चीज़ को कभी छूना नहीं चाहिए। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका ऑटोनॉमस डेवलपमेंट लेवल। फिर आते हैं हम लोग मेमोरी लेवल पे। मेमोरी लेवल क्या हो गया, ये हम लोग का जब स्कूल में एंट्री होता है, बहुत ही बेसिक लेवल में हम लोग जब पढ़ाई करते हैं तो वो होता है आपका मेमोरी लेवल। जैसे कि हो गया one two three four A B C D, इसे हम लोग याद करते हैं, ये नहीं सोचते कि इसके पीछे लॉजिक क्या है, ए के बाद बी क्यों आया, बी के बाद सी क्यू, डी क्यू, ये सब हम लोग नहीं सोचते। टू इंटू टू फोर होगा, सर ने बता दिया तो यही होगा। तो ये हो गया आपका मेमोरी लेवल। फिर आते हैं हम लोग अंडरस्टैंडिंग लेवल पे। अंडरस्टैंडिंग लेवल में हम लोग थोड़ा सा प्रोग्रेस करते हैं और फिर हम लोग को चीज़ें जो है उन्हें याद भी करना पड़ता है और समझना भी पड़ता है। जैसे कि मान लीजिए अंडरस्टैंडिंग लेवल में क्या हो गया, हम लोग को एक कॉन्सेप्ट दिया जाता है फ्रिक्शन। मुझे लगता है फ्रिक्शन के बारे में आप सबको ही पता होगा। तो फ्रिक्शन में क्या होता है, हम लोग को फ्रिक्शन को याद करना पड़ता है और फ्रिक्शन के बारे में हम लोग को एग्जाम्पल पूछे जाता है। जैसे कि यहाँ पर फ्रिक्शन के एग्जाम्पल क्या देंगे कि टायर में जो टायर्स जब रोड्स पे चलते हैं तब जो फ्रिक्शन होता है उसका एक एग्जाम्पल हो गया फ्रिक्शन। तो ये सब क्या होता है, अंडरस्टैंडिंग लेवल, जहाँ पर हम लोग को चीज़ों को समझना पड़ता है और फिर लॉजिकली उनको यूज़ करना पड़ता है। जैसा हम लोग ने मेमोरी लेवल में से मल्टीप्लिकेशन समझा था, अब यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग लेवल में हम लोग समझेंगे कि मल्टीप्लिकेशन को कैसे और कहाँ पर यूज़ किया जाता है। फिर आता है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल। रिफ्लेक्टिव लेवल आपका हाईएस्ट लेवल होता है और ये हम लोग ज़्यादातर जो रिसर्च में होता है और कॉलेजेस में, हायर स्टडीज़ में वहाँ पर यूज़ करते हैं। रिफ्लेक्टिव लेवल का मतलब क्या है, हम लोग पढ़ाई पे रिफ्लेक्ट करते हैं। कोई चीज़ हम लोग को जब सिखाया जाता है तब उसके बारे में हम लोग लॉजिकली सोचते हैं कि वो चीज़ सही है कि नहीं है। ये है आपका रिफ्लेक्टिव लेवल। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं जो आपके एग्जाम में हर बार आता है। तो इसमें अगर देखें प्रोपोनेंट और फोकस आपके हर टाइम एग्जाम्स में आते हैं किसी ना किसी शिफ्ट में, और थॉट जो है वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, पर एक बार इसे आप देख लीजिए। बाकी अगर हम लोग प्रोपोनेंट और फोकस की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो प्रोपोनेंट का मतलब क्या होता है, ये थ्योरी किसने दिया था। तो अगर मेमोरी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग का देखा जाए तो ये थ्योरी किसने दिया था, तो ये दिया था आपके हर्बर्ट ने। अंडरस्टैंडिंग लेवल थ्योरी किसने दिया था, तो मॉरिसन ने। रिफ्लेक्टिव लेवल किसने बताया था, तो फिर वो बताया था आपके हंट ने। अब फोकस अगर देखा जाए, मतलब ये जो थ्योरीज है ये मेनली किस पे फोकस करते हैं, और ये सब जितने भी है ये सब आपकी कीवर्ड्स है। कीवर्ड्स का मतलब क्या होता है, कीवर्ड्स का मतलब होता है कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिससे देख के आपको पता चल जाना चाहिए कि इस किस सब्जेक्ट के ऊपर रिलेटेड है। जैसे मेमोरी लेवल का होता है रोट लर्निंग। रोट लर्निंग का मतलब क्या है, रट्टा मारना है। किसी भी चीज़ को हम लोग जब रट्टा मारते हैं, जैसे नर्सरी में के जी वन के जी टू में आप लोग को पता होगा कि हम लोग रट्टा मार के पढ़ाई करते हैं, तो वो क्या हो गया, रोट लर्निंग। फिर है आपका presenting positive and negative examples. तो ये मैंने पहले ही बताया था आपको अंडरस्टैंडिंग लेवल पे कि हम लोग कोई टॉपिक जो है उसको अंडरस्टैंड करते हैं, फिर उसके हिसाब से अपना जो सब्जेक्ट है उसको समझते हैं। और रिफ्लेक्टिव लेवल का कीवर्ड क्या है, रिसर्च स्किल्स। तो यहाँ पर अगर थॉट का देखा जाए कि किस लेवल पे हम लोगों को कितना सोचना पड़ता है, तो पहले आपका थॉटलेस, थॉटफुल और आखिरी है आपका हाईली थॉटफुल। पहले हम लोग को सिर्फ रट्टा मारना पड़ता है, फिर सेकेंड स्टेज में अगर देखा जाए कुछ समझना पड़ता है और कुछ रट्टा मारना पड़ता है, और थर्ड लेवल में हम लोग को सब कुछ जो है वो खुद समझ के आंसर लिखना पड़ता है।
तो हम लोग फिर से कुछ PYQs हैं उनको प्रैक्टिस करेंगे। तो पहला PYQ देखिए, which statement explains the concept of inclusive teaching। अब इंक्लूसिव टीचिंग जो टर्म है इसका मतलब क्या है ये आपको पता होना चाहिए। ऐसे बहुत सारे डिफिकल्ट इंग्लिश टर्म्स जो है आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो इसमें आप लोग क्या कर सकते हैं, जब आप लोग को इंग्लिश में ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो आप उसी क्वेश्चन को हिंदी में कन्वर्ट करके भी देख सकते हो। हिंदी में देखिए इस क्वेश्चन को। तो इसका अगर सही आंसर देखा जाए, ये देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है आपका, पूछा गया है इंक्लूसिव टीचिंग। इंक्लूसिव टीचिंग का मतलब क्या होता है? इंक्लूसिव टीचिंग होता है एक अच्छा टीचर जो है वो सभी को एक साथ लेके पढ़ाई करते हैं, तो ये हो गया आपका इंक्लूसिव टीचिंग। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? Option D, teacher make students of different background to learn in same class. Different background to learn in same class. इसका मतलब क्या हो गया कि दूसरे बैकग्राउंड से, जैसे दूसरा कोई, कोई बच्चा हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, क्रिश्चियन, जैन, सभी बच्चों को एक साथ लेके पढ़ाई करवाते हैं। तो ये क्या हो गया, आप समझिए कि ये क्या बोला गया है। तो ये है आपका ट्रीट्स एवरीवन इक्वली, इक्वालिटी। यहाँ पर हम लोग ने पढ़ा था इक्वल टू एवरीवन। तो जितने भी यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे पॉइंट्स लिख के दिए हैं वो आपके एग्जाम्स में डायरेक्टली आते हैं, बस आपको वो पॉइंट जो है उसको समझना पड़ेगा और क्वेश्चंस का आंसर आप बहुत आसानी से दे पाओगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Prime objective of using audio lingual aids in classroom is to keep students to develop. अब फिर से यहाँ पर टीचिंग एड जो हम लोग ने पढ़ा था उसके बारे में बात किया गया है। इसको हिंदी में देखते हैं।
चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन का मतलब समझिए, ऑडियो लिंगुअल क्या होता है। ऑडियो तो आपको पता ही है, अब ये लिंगुअल क्या होता है। लिंगुअल का मतलब होता है कोई लैंग्वेज। जैसा मैंने बताया था कि जैसे कि मान लीजिए आपको फॉरेन में कोई लैंग्वेज सीखना है, जैसा फ्रेंच हो गया, स्पेनिश हो गया, तो इसमें क्या होता है, जो लैंग्वेज में सेंटेंसेस को रिकॉर्ड कर दिया जाता है और फिर उन लैंग्वेज को हम लोग सुनते हैं और हम लोग को आइडिया लगता है कि ये लैंग्वेज कैसे बोलना है। तो ये हो गया आपका ऑडियो लिंगुअल एड। तो इसका सही answer option B. Next question देखते हैं, in which one of the following the direction of influence is mainly one way. तो यहाँ पर देखिए आपके चार ऑप्शंस है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो कि आपका गाइड करना, गाइडिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in which level of teaching the activities of structuring, guiding and closely supervising the students behaviour predominate. देखिए यहाँ पर वही लेवल्स ऑफ टीचिंग के बारे में क्वेश्चन दिया गया है। तो ये जो पूरा लाइन है ये सब कब किया जाता है? स्ट्रक्चर, गाइड एंड क्लोजली। यहाँ पर देखिए कीवर्ड को देखिए, closely supervise the students behaviour. ये कौन से क्लास में टीचर्स जो है सबसे ज़्यादा प्रेशर देते हैं स्टूडेंट्स के ऊपर, मतलब सबसे ज़्यादा गाइडेंस देते हैं स्टूडेंट्स को। तो हिंदी में भी इस क्वेश्चन को देख लेंगे हम लोग। तो इसका सही आंसर अगर देखा जाए तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, जो कि मेमोरी लेवल है। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी।
अब हम लोग पढ़ेंगे लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक में। अभी तक हम लोग ने टीचर्स के बारे में पढ़ा था, अभी हम लोग स्टूडेंट्स के बारे में पढ़ेंगे कि स्टूडेंट्स के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और स्टूडेंट्स के क्या क्या फीचर्स होते हैं। तो पहला हम लोग डिफरेंस देखेंगे पर्सनल पे। पर्सनल का मतलब क्या हो गया है, यहाँ पर हम लोग एज के बारे में, उसकी उम्र, जेंडर, मेल है कि फीमेल, इनके बारे में देखते हैं। तो ये सब क्या हो गया आपके पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लर्नर। उसके बाद देखेंगे on the basis of listening. On the basis of listening मतलब क्या हो गया कि क्लास में जो स्टूडेंट है वो कितने अच्छे ध्यान से पढ़ाई करते हैं। तो पहले एक्टिव लिसनर, जो कि एक्टिव लिसनर का मतलब क्या होता है, जो कि पढ़ाई हो रहा है उससे ध्यान से पढ़ रहा है। जैसे हम लोग में से बहुत जन क्लास में क्या करते हैं, पढ़ाई जो होता है तो स्टूडेंट्स पढ़ाई को ध्यान से नहीं देखते और पढ़ाई को अच्छे तरीके से नहीं समझते। लेकिन एक्टिव लिसनर क्या करते हैं, वो पढ़ाई को अच्छे तरीके से पढ़ते हैं और समझते हैं कि टीचर्स क्या बता रहे हैं और टीचर्स जो भी बताते हैं उसे अच्छे तरीके से सुनते हैं। तो ये हो गया आपके एक्टिव लिसनर। फिर आते हैं आपके एम्पैथिक लिसनर। एम्पैथिक लिसनर का मतलब क्या हो गया, जो देखिए आप कोई सॉरोफुल, जैसे कि आप कपिल शर्मा शो के बारे में बात कीजिए, कपिल शर्मा शो मेनली आपके कॉमेडी के बारे में है, लेकिन वहाँ पर कोई अगर अपने बचपन के बारे में या स्ट्रगल्स के बारे में बोलता है तो कपिल शर्मा उन्हें बड़े ध्यान से और आँख में एक दुख लेके उनके लिए बुरा सोच के, मतलब <coughs> सॉरी, आँख में एक दुख लेके मतलब एक एम्पैथी दिखाते हैं उनके तरफ। तो वो क्या हो गया एम्पैथिक लिसनर। जैसे कि कोई अगर आपका दोस्त होगा या फिर कोई अगर आपके क्लासमेट होगा और वो बोलेगा कि मेरा दिन अच्छा नहीं गया था, मुझे एक्सीडेंट हो गया था, ऐसा कुछ अगर भगवान ना करे ऐसा कुछ बोलेगा और उससे आप ध्यान से सुनोगे तो वो क्या हो गया एम्पैथिक लिसनर। फिर आते क्रिटिकल लिसनर। क्रिटिकल लिसनर के एग्जाम्पल क्या हो गया, जब स्कूल में कॉलेजेस में आपका डिबेट होता है तब होता है क्रिटिकल लिसनर्स। जैसे कि आप किसी की बात सुनते हो ताकि वो बात में क्या गलत है और वो क्या गलत पॉइंट बता रहा है इसको आप पॉइंट आउट कर सको। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका क्रिटिकल लिसनर। फिर हो गया आपका अप्रिशिएटिव लिसनर। अप्रिशिएटिव लिसनर मतलब किसी चीज़ को अप्रिशिएट करता है इसलिए उस चीज़ को सुनना। जैसे कि आप मान लीजिए कोई स्टैंड अप कॉमेडी शो में जाते हो तो इसलिए जाओगे क्योंकि आपने उसको पहले भी देखा है। जैसे कि आप जाकिर खान के शो में जाते हो, आप क्यों जाओगे, क्योंकि आपने जाकिर खान का स्टैंड अप शो जो है वो यूट्यूब पे देखा है और आपको पसंद आया है, इसलिए आप उसके पास जाओगे ताकि उसकी कॉमेडी जो है वो सुन पाओ। तो ये सब क्या हो गया, ये आते हैं अंडर अप्रिशिएटिव लिसनर।
फिर आते हैं लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक, सोशल कैरेक्टरिस्टिक पे। सोशल कैरेक्टरिस्टिक मतलब क्या होता है कि हम लोग कैसे घुल मिलते हैं लोगों के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ, इनके साथ कैसे बॉन्डिंग बनाते हैं। तो ये हो गया लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक। एक तो अभी वेदर चेंज का टाइम चल रहा है और सुबह को गर्मी लगती है और रात को ठंड, इसलिए आप समझ ही सकते हैं कि क्लाइमेट थोड़ा चेंज हुआ है और उससे आपका तबीयत जो ख़राब हो गया है। तो ये लंबे क्लासेस में अभी लेता नहीं, लेकिन हम लोग का एग्ज़ाम है तो इसलिए ये क्लासेस हम लोग को लेना पड़ रहा है, तो थोड़ा सा आप लोग भी एडजस्ट कर लीजिएगा। तो अभी हम लोग सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात कर रहे थे, जहाँ पर हम लोग कैसे स्टूडेंट से इन्वॉल्व होते हैं, अपने क्लासमेट से, दोस्तों से इन्वॉल्व कैसे होते हैं, ये सब होते हैं हम लोग के सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स। तो सोशल कैरेक्टरिस्टिक अगर देखा जाए, इसके अनुसार दो हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। एक है आपका फील्ड डिपेंडेंट और दूसरा आपका फील्ड इंडिपेंडेंट। फील्ड का मतलब क्या होता है, हम लोग के आस पड़ोस जो भी है उन्हें कहा जाता है फील्ड। जैसे एक स्टूडेंट का फील्ड क्या होगा, उनके टीचर, स्टूडेंट्स, क्लासमेट, ये सब होगा उसका फील्ड। तो एक स्टूडेंट्स होते हैं जो होते हैं फील्ड डिपेंडेंट, फील्ड डिपेंडेंट, और दूसरे होते हैं आपके फील्ड इंडिपेंडेंट। तो फील्ड डिपेंडेंट कौन होते हैं, जो कि आपके टीचर्स पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। ये लेस नहीं होगा, ये होगा रिलाई मोर।
मोर ऑन टीचर्स। जैसा कि आप नाम से ही पता चल रहा है, फील्ड डिपेंडेंट का मतलब क्या होता है, ये दूसरे लोगों पे ज़्यादा डिपेंड करता है। और फील्ड इंडिपेंडेंट क्या हो जाएगा, तो ये होगा रिलाय लेस ऑन टीचर्स। ये टीचर्स पे, स्टूडेंट्स पे, क्लासमेट्स पे कम रिलाई करते हैं। फील्ड फील्ड डिपेंडेंट अगर देखा जाए, परसीव ग्लोबली, मतलब ये सभी चीज़ों के बारे में ग्लोबली सोचते हैं, सबको इन्वॉल्व करके सोचते हैं। और फील्ड इंडिपेंडेंट क्या है, परसीव एनालिटिकली। जैसे कि अगर मान लीजिए कोई काम दिया जाएगा तो फील्ड डिपेंडेंट क्या करेगा, सभी कामों के बारे में एक साथ सोचेगा। पर जो फील्ड इंडिपेंडेंट है वो क्या करेगा, कौन सा काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसके हिसाब से करेगा। जैसे हर एक काम को प्रायोरिटी देगा, उसके हिसाब से वो डिफाइन कर लेगा कि कौन से काम मुझे पहले करना है, कौन सा काम मैं बाद में कर सकता हूँ। तो ये हो गया आपका फील्ड इंडिपेंडेंट। फिर आता है आपका फील्ड डिपेंडेंट में prefer to work in teams. जो फील्ड डिपेंडेंट लोग होते हैं वो टीम्स में काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं, ना कि अकेला। ये टीम्स जो है ये सिर्फ स्टूडेंट्स, टीचर्स सभी मिला के होते हैं। और फील्ड इंडिपेंडेंट क्या है, प्रेफर टू वर्क अलोन, ये अकेले में काम करना और सभी से दूर रहना पसंद करते हैं। फिर हम लोग लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे एकेडमिक। तो एकेडमिक का मतलब क्या होता है कि पढ़ाई में कैसा है, कौन से सब्जेक्ट में स्ट्रांग है, कौन से सब्जेक्ट में वीक है, कौन सा सब्जेक्ट अच्छी तरीके से वो एग्जाम्पल्स दे सकता है, पढ़ाई कर सकता है, उसकी रैंकिंग क्या आता है, ये सब है आपका एकेडमिक कैरेक्टरिस्टिक्स। फिर है आपका इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक। इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक का मतलब यही होता है कि किस सिचुएशन में कौन सा स्टूडेंट कैसे रिएक्ट करता है। जैसे कोई स्टूडेंट देखेंगे आप बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है, तो ये सारे क्या है, ये सब है आपके इमोशनल स्टूडेंट्स, इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक। बहुत स्टूडेंट्स मतलब गुस्से को अपने अंदर रखते हैं या फिर कहाँ पर कैसे बिहेव करना है वो समझते हैं। तो ये सब क्या है आपका इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक। इसके हिसाब से स्टूडेंट्स को दो हिस्से में डिवाइड किया जा सकता है। एक है आपका रिफ्लेक्स और दूसरा आपका इम्पल्सिविटी। इम्पल्सिविटी स्टूडेंट्स क्या होते हैं, आपने क्लास में देखा ही होगा, जब टीचर्स कोई क्वेश्चंस पूछते हैं तो दो तरीके के स्टूडेंट्स होते हैं। एक होते हैं जो सबसे पहले जवाब देते हैं, भले जवाब गलत हो, और दूसरे होते हैं जो कि चुपचाप बैठे रहते हैं, सिर्फ उनको अगर सवाल डायरेक्टली पूछा जाए तो सही तरीके से आंसर दे दे। तो जो सबसे पहले कुछ भी आंसर दे देता है वो होता है आपका इम्पल्सिविटी, और जो क्वेश्चन को सोच समझ के सही तरीके से आंसर देता है वो हो गया आपका रिफ्लेक्टिविटी। फिर आएंगे कॉग्निटिव पे।
कॉग्निटिव का मतलब क्या हो गया? कॉग्निटिव का मतलब होता है जो स्टूडेंट्स है वो स्टूडेंट सब्जेक्ट को पढ़ के फिर उसको सब कितना समझ पाते हैं उन्हें कहा जाता है कॉग्निटिव। जैसे अभी हम लोग के एग्ज़ाम में आपका पूछा जाता है कॉम्प्रिहेंशन, तो कॉम्प्रिहेंशन में क्या होता है, हम लोग एक पैराग्राफ दे दिया जाता है, उस पैराग्राफ को पढ़ के हम लोग को समझना पड़ता है उस पैराग्राफ में कहना क्या जाता है। तो ये है आपका कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक्स। अब देखेंगे on the basis of thinking. On the basis of thinking अगर देखा जाए तो सबसे पहले आते हैं आपके रिफ्लेक्टिव थिंकर्स। रिफ्लेक्टिव तो हम लोग ने पहले ही डिस्कस किया, तो ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं कोई पढ़ाई को पढ़ने के बाद उनके बारे में सोचते हैं, तो ये हो गया आपके रिफ्लेक्टिव थिंकर्स। फिर आ गए आपके क्रिएटिव थिंकर्स। क्रिएटिव थिंकर्स कौन होते हैं? जो कुछ नया क्रिएट करने के बारे में सोचते हैं। जैसे कि एक मूवी आया था तारे ज़मीन पर, वहाँ पर आपने देखा होगा जो स्टूडेंट है वो काफ़ी क्रिएटिव थे। या फिर आप Leonardo DiCaprio, Leonardo da Vinci के बारे में अगर बात करें तो ये सब भी क्या है, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव लोग थे। तो ये क्या है, ये है आपके क्रिएटिव थिंकर्स। फिर आते हैं आपके प्रैक्टिकल थिंकर्स। प्रैक्टिकल थिंकर्स मतलब क्या है, जो सिर्फ रियलिटी के बारे में सोचते हैं। जैसे कि आपने शार्क टैंक में देखा होगा, कोई बिजनेस कितना भी अच्छा हो, जो <coughs> कोई बिजनेस कितना भी अच्छा हो तो जो शार्क होते हैं वो बोलते हैं कि बिजनेस कितना प्रॉफिट दे रहा है उसके हिसाब से ही वो इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गए आपके प्रैक्टिकल थिंकर्स। फिर आते हैं आपके कॉन्सेप्चुअल थिंकर्स। कॉन्सेप्चुअल थिंकर्स क्या होते हैं, जो किसी कॉन्सेप्ट को समझ के फिर काम करने में आगे बढ़ते हैं। इन्हें क्या कहा जाता है, ये होते हैं आपके एंटरप्रेन्योर्स। जैसे कि हम लोग ने अभी थोड़ी देर पहले फ्रिक्शन के बारे में पढ़ा था, तो फ्रिक्शन को कैसे यूज़ किया जा सकता है उसी के बारे में सोच के टायर्स बनाए गए, और टायर्स देखिए पूरे दुनिया में यूज़ किया जाता है। या फिर आप सोचिए इंडिया में जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर गंदा पानी से डरते हैं, तो इसलिए पानी को पैकेज कर दिया गया और उसी पानी को फिर बेचा जाना स्टार्ट किया गया। इससे कितना पैसा और कितने बड़े इंडस्ट्री बने हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपके कॉन्सेप्चुअल थिंकर्स। ये प्रॉब्लम जो है या फिर कोई थ्योरी जो है उसे कैसे आपके प्रैक्टिकल में यूज़ किया जा सकता है, तो उससे पैसा बनाया जा सकता है। फिर हम लोग पढ़ेंगे ब्लूम्स टैक्सोनॉमी के बारे में। ब्लूम्स टैक्सोनॉमी अगर बताया जाए तो उन्होंने, ब्लूम ने कहा था कि जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं उनका ओवरऑल डेवलपमेंट जो है तीन हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। पहला है आपका कॉग्निटिव डोमेन, फिर है आपका इफेक्टिव डोमेन और तीसरा है आपका साइकोमोटर डोमेन। कॉग्निटिव डोमेन तो हम लोग ने थोड़ी देर पहले ही बात किया था कि कॉग्निटिव डोमेन वो है कि स्टूडेंट्स कितना समझ रहे हैं और कितना उस चीज़ को अपने लाइफ में अप्लाई कर रहे हैं, उस सिचुएशंस को अपने अंदर समझ रहे हैं। तो ये हो गया आपका कॉग्निटिव डोमेन। फिर हो गया आपका इफेक्टिव डोमेन। इफेक्टिव डोमेन का मतलब होता है जो उनको पढ़ाया जा रहा है उनसे उनके अंदर क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं, उनके बिहेवियर में, उनके थॉट प्रोसेस में। क्योंकि देखिए आपके बिहेवियर में चेंजेस आते हैं पढ़ाई करने से, कि आप बाहर जाते हो किसी को गुड मॉर्निंग प्लीज़ ये सब तभी आप बोलते हो जब आप वेल एडुकेटेड होते हो, आपके बिहेवियर में एडुकेशन की वजह से चेंजेस आते हैं। तो ये हो गया आपका इफेक्टिव डोमेन। फिर आता है हम लोग का साइकोमोटर डोमेन। साइकोमोटर डोमेन का मतलब क्या होता है, हम लोग फिजिकल एक्टिविटीज़ जो करते हैं, जो फिजिकल एक्टिविटीज़ सीखते हैं, उससे कहा जाता है साइकोमोटर डोमेन। इसके लिए training for the purpose of psychomotor domain serves the purpose of training. फिर हम लोग देखेंगे कॉग्निटिव डोमेन में। कॉग्निटिव डोमेन में सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले होता है आपका नॉलेज। सबसे पहले आता है आपका नॉलेज। आप खुद से एग्जाम्पल से समझिए, UGC NET के पेपर में जब कॉम्प्रिहेंशन आता है तो सबसे पहले क्या होता है, नॉलेज, कि कॉम्प्रिहेंशन को पढ़ना आना चाहिए आपको। फिर आते हैं अंडरस्टैंडिंग पे। कॉम्प्रिहेंशन आपने पढ़ लिया, अब उसको अंडरस्टैंड करना है। फिर आते हैं आप एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन क्या है, कॉम्प्रिहेंशन को पढ़ने के बाद कॉम्प्रिहेंशन से आंसर कैसे फाइंड आउट करना है। फिर आते हैं आप एनालिसिस पे। एनालिसिस में क्या होता है, अभी जो क्वेश्चंस होते हैं वो डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, इनडायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि पैसेज से आप क्या समझ में आया है, उसके लिए आप क्या करते हैं, एनालिसिस। फिर है आपका सिंथेसिस। तो पूरा पैसेज है, उस पूरे पैसेज को एक साथ आप समझते हैं कि पूरा पैसेज क्या मुझे बताना चाहता था, तो ये है आपका सिंथेसिस। और लास्ट में आपका इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन से क्या होता है, आप इवैल्यूएट करते हो कि पैसेज क्या था, जो मैंने आंसर्स दिए वो सही है कि नहीं। तो ये है कॉग्निटिव डोमेन का प्रोसेस। पहले है knowledge, understanding, application, analysis, synthesis और आखिर में इवैल्यूएशन। ये जो है आपको ये सब याद करना होगा। सबसे अच्छा मैं बोलता हूँ कि इसे आप लोग अगर चाहे तो रट्टा मार सकते हैं, पर ज़्यादा अच्छा होगा कि आप लोग अगर समझ के तो दो तीन बार पढ़ेंगे तो आप लोग को याद हो जाएगा।
फिर आता है आपका इफेक्टिव डोमेन। इफेक्टिव डोमेन में क्या है, पहले पहला है आपका रिसीविंग, कि आप नॉलेज को रिसीव करते हो। रेस्पॉन्डिंग मतलब अभी आप लोग अगर ये देख रहे हो लेक्चर, आप लोग कैसे रिस्पॉन्ड करते हो, या आप लोग सो रहे हो और इस वीडियो को देख रहे हो या फिर आप नोट डाउन कर रहे हो, तो ये हो गया आप लोग का रिस्पॉन्डिंग। फिर आपका है वैल्यूइंग, कि आप जो ये पीपीटी देख रहे हो, ये लेक्चर देख रहे हो, उसका क्या वैल्यू कर रहे हो, ये आपको इम्पोर्टेंट लग रहा है तभी आपने जाके ये लेक्चर ओपन किया है, ये लेक्चर देख रहे हो, तो ये हो गया आपका वैल्यूइंग। फिर है आपका ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर देखिए दस यूनिट है, उसमें से आप लोग को समझ में आ रहा है कि अभी लेक्चर में जो भी पढ़ाया जा रहा है वो मेरे पहले यूनिट के लिए इम्पोर्टेंट है, तो ये हो गया आपका ऑर्गेनाइजेशन। फिर आ गया आपका कैरेक्टराइजेशन, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। कैरेक्टराइजेशन का मतलब क्या हो गया, कैरेक्टराइजेशन का मतलब होता है आप अपने कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या-क्या चेंजेस लाते हो। जैसे teaching aptitude में जो भी आपके पॉइंट्स है वो मैंने टीचिंग में अप्लाई किए हैं और उनको मैं धीरे-धीरे अप्लाई कर रहा हूँ ताकि मेरे जो वीडियोस है वो इम्प्रूव हो सके। तो ये हो गया आपका कैरेक्टराइजेशन। फिर आते हैं आपके साइकोमोटर डोमेन। साइकोमोटर डोमेन क्या है, ये है आपके फिजिकल एक्टिविटीज़। तो सबसे पहला क्या है, आप इमिटेशन कर दो। जैसे आप किसी को देखते हो जिसके तरीके से आप काम करना चाहते हो तो आप क्या करते हो, उसको इमिटेट करते हो। फिर आते हैं मैनिपुलेशन में। आपने जब इमिटेशन कर लिया फिर आप उसका शॉर्टकट या फिर अपने तरीके से उसी काम करने का ट्राई करते हो, तो ये क्या हो गया आपका मैनिपुलेशन। फिर आता है प्रिसिशन, मतलब उस काम को जो है, जो भी काम आप कर रहे हो वो काम आप बिल्कुल सही तरीके से करते हो। फिर आते हैं आर्टिकुलेशन। आर्टिकुलेशन का मतलब क्या होता है, प्रिसिशन में आप उस काम को इतने सही तरीके से करते हो कि आपको खुद से कोई एफर्ट नहीं देना पड़ता है अभी, वो हो गया आपका आर्टिकुलेशन। फिर हो गया आपका नेचुरलाइजेशन। नेचुरलाइजेशन का मतलब क्या हो गया कि आप वो काम जो है वो अपने आप करना स्टार्ट कर देते हो और आपको उसके लिए कोई अलग से एफर्ट नहीं देना पड़ता है। जैसे यूट्यूब में आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जहाँ पर शेफ्स बहुत जल्दी से जो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स है उसको कट कर देते हैं और उनको देखना भी नहीं पड़ता है। तो ये हो गया आपका नेचुरलाइजेशन। अब हम लोग पढ़ेंगे पियाजेस थ्योरी। पियाजेस थ्योरी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और 2020 या फिर 21 के एग्ज़ाम में ये तो काफ़ी बार पूछा गया था।
तो सबसे पहले है हमारा सेंसरी मोटर। सेंसरी मोटर कब एक्टिवेट होता है? जब हम लोग जन्म से दो साल तक जो भी सीखते हैं उससे कहा जाता है सेंसरी मोटर। यहाँ पर हम लोग ऑब्जेक्ट जो परमानेंस है, ये ऑब्जेक्ट हमारे सामने है और वो कहीं गायब नहीं हुआ, इसको हम लोग समझते हैं। जैसे कि बहुत छोटे बच्चे जो है उनके सामने आप जाओगे दो तीन महीने के बाद तो वो आपको भूल जाएंगे, या फिर उनसे कोई चीज़ छुपा के रखोगे तो वो भूल जाएंगे। लेकिन जैसे वो बड़े होते हैं तो उन्हें ऑब्जेक्ट का परमानेंट होना, मतलब ऑब्जेक्ट जो है वो गायब नहीं हो सकता, इनके बारे में पता चलता है। तो वो क्या हो गया, ये हो गया ऑब्जेक्ट परमानेंस। ये सब याद रखिए, आपके कीवर्ड्स है और डायरेक्टली यही वर्ड्स आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर आते हैं हम लोग प्री ऑपरेशनल पे। प्री ऑपरेशनल हो गया आपके दो से छः साल तक। यहाँ पर कीवर्ड है आपका ईगोसेंट्रिज्म। मतलब आप देखिएगा कोई छोटा बच्चा जो होता है उसकी मम्मी अगर दूसरे बच्चों को देखे तो उसे बहुत गुस्सा आता है, वो कहता है कि मम्मी सिर्फ मेरी है, या फिर उसका खिलौना भी आप लेंगे तो उसे बहुत गुस्सा आता है। यह सब है आपका ईगोसेंट्रिज्म। फिर है आपका कॉन्क्रीट ऑपरेशनल। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल क्या होता है? From seven to eleven years of age. यहाँ पर क्या होता है, आप कंजर्वेशन का मतलब वो लोग समझते हैं। जैसे कि वो लोग ये समझ रहे हैं कि अभी मैं अगर मान लीजिए उनको दस चॉकलेट दिया गया तो उनको ये समझ में आएगा कि अभी अगर मैं सिर्फ दो चॉकलेट खा लूँगा तो बाद में मैं जाके आठ गो चॉकलेट खा सकता हूँ। कंजर्वेशन का मतलब यही होता है कि वो समझते हैं किसी चीज़ को हम लोग अभी कंजर्व करें तो बाद में उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका कॉन्क्रीट ऑपरेशनल। बहुत बेसिक पढ़ाई के आइडियाज़, बेसिक लॉजिक जो होता है वो उनके समझ में आने लगता है। फिर आखिर में आते हैं हम लोग फॉर्मल ऑपरेशनल पे। यहाँ पर जो लॉजिक या फिर तर्क के जितने भी चीज़ें हैं वहाँ पर हम लोग का माइंड फुल्ली डेवलप कर जाता है और उसी स्टेज को कहा जाता है आपका फॉर्मल ऑपरेशनल। तो चलिए फिर से PYQs करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ये यहाँ पर दिया गया है टीम, तो ये कौन सा कैरेक्टरिस्टिक, तो टीम मेंबर होना कौन से कैरेक्टरिस्टिक है? ऑप्शन ऑप्शन। अगले क्वेश्चन देखते हैं। According to according to Bloom's traditional taxonomy the highest level of learning in cognitive domain is. ये तो काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, मैंने बताया है कि वो मॉडल अगर आप लोग याद भी कर लेंगे तो आप डायरेक्टली क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ से ज़्यादातर आपका दो से चार मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, जो क्वेश्चंस रहेंगे वो डायरेक्ट रहेंगे। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, इवैल्यूएशन। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। According to Jean Piaget there are dash stages of cognitive development. तो यहाँ पर अगर देखा जाए इसका आंसर क्या होगा? Answer four. As per cognitive development theory of Jean Piaget, adolescent students are in which stage of development? तो पहले तो आपको पता होना चाहिए एडोलेसेंट स्टूडेंट्स जो है उनके एज क्या होना चाहिए, तो आप बहुत आसानी से सॉल्व कर पाओगे। तो इसका आंसर क्या होगा? तो जो फोर्थ स्टेज है concrete operational stage, option B. चलिए अब तीसरा पार्ट स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम लोग एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। आप लोग भी पानी पी सकते हैं, हाथ मुंह धो सकते हैं, और मैं भी एक छोटा सा ब्रेक ले लेता हूँ।
आई होप यहाँ तक आप लोग को पूरा तरीके से क्लियर है। और अगर आप लोग को कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आपके जो डाउट्स हैं उनको भेज सकते हो और मैं ज़रूर उनके रिप्लाई दूंगा। अभी हम लोग पढ़ेंगे टीचर सेंटर्ड मेथड। देखिए, जो लर्निंग होता है और एडुकेशन होता है वो दो तरीके से हो सकता है। एक होता है टीचर सेंटर और एक होता है स्टूडेंट सेंटर। टीचर सेंटर में क्या होता है, टीचर्स आपके मेन फोकस होता है और स्टूडेंट सेंटर में स्टूडेंट्स आपके मेन फोकस होता है। यही आपका बेसिक थ्योरी है। तो टीचर सेंटर मेथड्स एग्जाम्पल देखेंगे। पहला है आपका लेक्चर मेथड, जो अभी हम लोग कर रहे हैं कि लेक्चर मेथड से पढ़ाई कर रहे हैं, या फिर आपके स्कूल क्लासरूम्स में भी आप हम लोग जैसे मेनली तरीके से पढ़ते हैं वो है आपका लेक्चर मेथड, जहाँ पर एक स्टूडेंट्स रहते हैं, एक टीचर रहते हैं और बाकी सारे स्टूडेंट्स रहते हैं, उन्हें लेक्चर मेथड से पढ़ाई करवाया जाता है। फिर है आपका टीम टीचिंग। टीम टीचिंग का मतलब क्या होता है, आपने बहुत सारे कंपनीज में इंटरव्यूज़ दिए होंगे, वहाँ पर कैंपसिंग में जब कंपनीज आती है कोई भी कॉलेजेस में, तो वहाँ पर दो टीचर्स रहते हैं कंपनी को रिप्रेजेंट करने के लिए। एक जन क्या करते हैं, एक जन हम लोग को कंपनी के बारे में बताते हैं और दूसरे टीचर जो है, दूसरा टीचर एचआर होता है, वो कंपनी के एचआर ह्यूमन रिसोर्स के पॉलिसीज बताता है। तो ये होता है आपका टीम टीचिंग, यहाँ पर दो टीचर्स रहते हैं और वो आपके सॉल्यूशंस देते हैं। फिर हो गया आपका प्रेजेंटेशन। जैसे कि मैं यहाँ पर प्रेजेंटेशन बना के आपको लेक्चर दे रहा हूँ, ये हो गया आपका presentation method. Teacher centred method को आपका डायरेक्ट टीचिंग भी कहा जाता है, क्योंकि जो सब्जेक्ट है उसे आप डायरेक्टली मुझसे पढ़ रहे हो और उनके बारे में डिटेल्स में समझ रहे हो, तो ये हो गया आपके डायरेक्ट टीचिंग। फिर है आपका learner centred method. Learner centred method अगर देखा जाए तो सबसे पहले इसे कहा जाता है आपका इनडायरेक्ट टीचिंग। लर्नर सेंटर का मतलब क्या होता है, जो लर्नर होते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, वो आपके मेन फोकस होते हैं। तो ये हो गया आपका इनडायरेक्ट टीचिंग, मतलब स्टूडेंट खुद की मेहनत से ज़्यादातर पढ़ाई को कर रहे हैं। इसमें सबसे पहले आता है आपका केस स्टडी। केस स्टडी क्या होता है, कोई भी एक पर्टिकुलर सिचुएशन के बारे में जब आप डिटेल्स में पढ़ाई करते हो, उसके पॉजिटिव नेगेटिव सब कुछ के बारे में देखते हो, तो ये हो गया आपका केस स्टडी। जैसे कि अगर आप यूट्यूब में केस स्टडी सर्च करोगे तो आपके बहुत सारे केस स्टडी मिलेगा। जैसे कि जियो इंडिया में इतने जल्दी स्प्रेड कैसे हो गया, फेमस कैसे हो गया, तो ये सारे हैं आपके केस स्टडी।
फिर है आपका प्रोजेक्ट या फिर असाइनमेंट। प्रोजेक्ट असाइनमेंट तो आपको पता ही है कि स्कूल में हम लोग को दिया जाता है और कॉलेजेस में भी दिया जाता है, जहाँ पर सब्जेक्ट रिलेटेड एक पर्टिकुलर टॉपिक पे हम लोग को रिसर्च करना पड़ता है, उसके बारे में नॉलेज गेन करना पड़ता है और फिर उस चीज़ को प्रेजेंट करना पड़ता है। तो ये हो गया प्रोजेक्ट या फिर जो कॉलेजेस में होता है असाइनमेंट। फिर है आपका ओपन लर्निंग। ओपन लर्निंग का बहुत एक अच्छा एग्जाम्पल है इग्नू। इग्नू क्या है? Indira Gandhi national open university. वहाँ पर जाके आप अगर एडमिशन लोगे, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल क्या क्या पढ़ना है वो दे दिया जाता है और पर्टिकुलर एक टाइम दिया जाता है जब आपका असाइनमेंट जमा करना है या फिर आपको जाके एग्ज़ाम्स देने हैं। तो ये हो गया आपकी ओपन लर्निंग। फिर आपके ह्यूरिस्टिक। ये ह्यूरिस्टिक जो है आपके एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछा जाता है। ह्यूरिस्टिक्स क्या होता है? तो ह्यूरिस्टिक के बारे में अगर देखा जाए, ह्यूरिस्टिक का मतलब यही होता है कि जो स्टूडेंट खुद से कोई चीज़ सीखता है, सेल्फ लर्निंग को ही कहा जाता है आपका ह्यूरिस्टिक। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपको ऑमलेट का एग्जाम्पल दिया था, जैसे कि किसी स्टूडेंट को कोडिंग सीखना है, म्यूज़िक सीखना है, वो क्या हो गया, वो हो गया आपका ह्यूरिस्टिक। फिर हम लोग पढ़ेंगे लर्निंग एनवायरनमेंट के बारे में। लर्निंग एनवायरनमेंट क्या है? एक स्टूडेंट के आसपास जो कुछ भी है, चाहे वो लिविंग या फिर नॉन लिविंग थिंग हो, उसे कहा जाता है लर्निंग एनवायरनमेंट। जैसे कि एक फील्ड और लर्निंग एनवायरनमेंट में डिफरेंस समझिए। फील्ड आपका सिर्फ लिविंग, जितने लिविंग थिंग है उसे कहा जाता है, जो आप स्टूडेंट को सराउंड करते हैं उसे कहा जाता है फील्ड। और नॉन लिविंग थिंग, लिविंग और नॉन लिविंग थिंग दोनों को मिला के क्या होता है, आपका लर्निंग एनवायरनमेंट होता है। तो लर्निंग एनवायरनमेंट जो है आपके तीन प्रकार के हैं। पहला है आपका बाइपोलर। बाइपोलर क्या है, इसमें सिर्फ टीचर और स्टूडेंट इन दोनों का रिलेशन देखा जाता है। एक टीचर और उसके छात्र या छात्री, उनके रिलेशन अगर देखा जाए लर्निंग एनवायरनमेंट में, उसे कहा जाता है बाइपोलर। फिर आता है आपका ट्राइपोलर। ट्राइपोलर में क्या होता है, टीचर और लर्नर तो रहते हैं, उनके साथ ऐड क्या होता है आपका करिकुलम। करिकुलम में क्या रहता है, आपका सिलेबस रहता है, क्या क्या आप पढ़ाई करने वाले हो, ये सब भी जब इन्वॉल्व किया जाता है तो ये हो जाता है आपका ट्राइपोलर।
फिर आते हैं आपके आखिर पे, जो कि आपका क्वाड्रिपोलर। क्वाड्रिपोलर का मतलब क्या हो गया, इसमें आपके टीचर रहेंगे, लर्नर रहेंगे, करिकुलम रहेगा और तीसरा ऐड होगा फिजिकल क्लाइमेट। फिजिकल क्लाइमेट का मतलब क्या हो गया, वेदर कंडीशंस, क्लाइमेटिक कंडीशंस, ये सब हो गया आपका फिजिकल क्लाइमेट। जैसा अभी दिल्ली में इतना ज़्यादा ठंड है कि वहाँ पर स्कूल्स और कॉलेजेस को बंद रखा गया है। या फिर आपको पता ही होगा कि जब हम लोग के यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होता था तो वहाँ पर स्कूल कैंसिल कर दिया जाता था। तो ये है आपके फिजिकल क्लाइमेट। और फिजिकल क्लाइमेट को जब ऐड किया जाता है तो ये चार ऑप्शंस आते हैं, टीचर, लर्नर, करिकुलम और फिजिकल क्लाइमेट। तो इसलिए इसको कहा जाता है क्वाड्रिपोलर। क्वाड का मतलब क्या है, चार। तो यहाँ पर चलिए फिर से एम PYQ जो है उन्हें प्रैक्टिस करेंगे। ये PYQs में इसलिए प्रैक्टिस कर रहा हूँ क्योंकि इससे पहले अगर हम लोग आस्ते आस्ते बढ़ते तो सब्जेक्ट नॉलेज गेन करना पड़ता है, पर हम लोग का एग्ज़ाम इतने जल्दी रखा गया है February के महीने में, जो कि बिल्कुल भी बुरा नहीं, बहुत ही अच्छी बात है। तो वहाँ पर ज़्यादातर आपको PYQ सॉल्व करने हैं, सब्जेक्ट नॉलेज अच्छी तरीके से आपको गेन करने के लिए। तो चलिए PYQs देखते हैं। तो इसमें सही आंसर क्या होगा? कोई भी डिस्कशन अगर कराना है, कोई भी टीचर जब डिस्कशन कराते हैं, ऐसे ही एक टॉपिक पे डिस्कशन होता है जिसके ऊपर सभी स्टूडेंट्स बात कर पाए, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option C, topic of common interest. क्योंकि अगर सब स्टूडेंट्स एक साथ डिस्कस नहीं कर पाएंगे तो उस टॉपिक का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि पूरे क्लासरूम का इंटरेस्ट आप उससे नहीं बना पाओगे। देखिए यहाँ पर दिया गया है match the two sets, indicate your answer by choosing the code. ऐसे क्वेश्चंस आपके UGC NET के एग्जाम में काफ़ी पूछे जाएंगे। इसमें अगर आप सब मिला ना सको तो दो तीन मैच करके भी आप आंसर निकाल सकते हो।
चलिए इसको मैच करते हैं। तो लेक्चर जो है वो किससे मिल जाएगा, वो मिल जाएगा content delivery in a lucid language, A का थ्री हो जाएगा, ए का थ्री सिर्फ एक ही जगह पे है, तो मेरा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। देखिए discussion in groups, discussion in groups ये हो जाएगा मेरा team based interaction among participants. देखिए यहाँ पर एक टॉपिक रहना चाहिए जिसके बारे में सभी स्टूडेंट्स बात कर पाए। फिर ब्रेनस्टॉर्मिंग के बारे में बात किया जाए, ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या होता है, एक टॉपिक दे दिया जाता है और उस टॉपिक के बारे में जितना भी मतलब नॉलेज है या फिर आइडियाज़ है सबको बोलने के लिए पूछा जाता है। जैसे मान लीजिए कोई यूट्यूब वीडियो बनाएगा तो किस बारे में बनाएगा, इसके बारे में दस ग्यारह जन को एक ऑफिस में बैठाया जाता है। तो कोई बताता है एडुकेशनल वीडियो, कोई बनाता है फैमिली ब्लॉग, कोई बताता है आपका ट्रैवल ब्लॉग। तो ये हो गया ब्रेनस्टॉर्मिंग, जहाँ पर बहुत सारे आइडियाज एक साथ बोले जाते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा मेरा, production of a large number of ideas. फिर आते हैं program instructional procedure. Program instructional procedure क्या है, देखिए आप अगर कोई भी कोर्स लेंगे, जैसे कि मान लीजिए आपने यूडेमी का कोर्स लिया, दूसरे किसी एडुकेशनल वीडियोस का कोर्स लिया, तो उसमें क्या किया जाता है, जब कोर्स को खरीदते हो तो वहाँ पर नंबर ऑफ वीडियोस को अरेंज कर दिया जाता है। उन वीडियोस को आप अपने मर्जी से देख सकते हो, उन वीडियोस को बार बार देख सकते हो या फिर एक बार देख सकते हो। तो प्रोग्राम इंस्ट्रक्शनल प्रोसीड्योर क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका नंबर वन में। Small step presentation and feedback provided. जैसे कि बहुत सारे कोर्सेज में क्या होता है, आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाता है और कोर्स के एंड में आपको क्वेश्चंस भी पूछे जाता है।
अगला PYQ तो यहाँ पर अगर देखा जाए इंडिविजुअलाइज्ड अप्रोच, इसका मतलब क्या है? स्टूडेंट पे ध्यान दिया जाए कि हर एक स्टूडेंट पे ध्यान दिया जाए। यहाँ पर स्टूडेंट सेंट्रिक मेथड क्या है? देखिए इंडिविजुअलाइज्ड पर्सनलाइज्ड, ये तो आपका होगा ऑप्शन डी। यहाँ पर जहाँ ऑप्शन डी नहीं है यहाँ पर फिर अभी हम लोग ने थोड़ी देर पहले पढ़ा था प्रोग्राम लर्निंग क्या होता है, स्टूडेंट्स अपने से देखते हैं कौन सी सब्जेक्ट उनको पढ़ाई करना है। ऑप्शन सी भी होगा। तो आपको देखना है इन दोनों ऑप्शन में कौन सा सही होगा, सही कौन सा, डी ई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टीम टीचिंग, ये तो आपको आसानी से होना चाहिए।
सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, दो टीचर रहते हैं और वो अपने एक्सपर्टाइज पे बात करते हैं, जिन पे वो एक्सपर्ट्स होते हैं। चलिए अब स्टार्ट करेंगे टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन। अब देखेंगे हम लोग टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन। ये आपका आखिरी टॉपिक है, इसे एकदम अच्छे से ध्यान से देखिए, ये एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे जाते हैं। टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन मतलब क्या है? इवैल्यूएशन है हम लोग जो टेस्ट देते हैं उन्हें कहा जाता है आपका इवैल्यूएशन। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन देखे गए हैं। एक टीचर को किस टाइम पे कौन से इवैल्यूएशन करना चाहिए ताकि उनके स्टूडेंट्स के क्या प्रॉब्लम्स है या फिर किस जगह पे स्ट्रांग है, टीचर को अच्छी तरीके से समझ में आ पाए और वो सब्जेक्ट को उसी तरीके से पढ़ा पाए। तो यहाँ पर पहला है ऑन बेसिस ऑफ अप्रोच। पहला है आपका क्वांटिटेटिव, दूसरा आपका क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव नाम में ही आपका क्वांटिटी है। यहाँ पर क्या होता है, आप जो एग्ज़ाम्स देते हैं, जैसे आपका UGC NET का एग्ज़ाम हो गया, यहाँ से कट ऑफ से ज़्यादा होगा तो हम लोग पास करेंगे और कट ऑफ से कम होगा तो हम लोग अगली बार एग्ज़ाम देना होगा। तो ये क्या हो गया, ये सब हो गया होगा क्वांटिटेटिव। दूसरा है क्वालिटेटिव, जहाँ पर क्वालिटी देखा जाता है। ये क्या हो गया, ये हो गया हम लोग का इंटरव्यू। इंटरव्यूज़ में आपको पता ही है कि वहाँ पर मार्क्स नहीं दिए जाते हैं, हालांकि बहुत सारे इंटरव्यू में अभी मार्क्स भी ऐड हो गए, पर इंटरव्यूज़ में ज़्यादातर आपके मार्क्स नहीं दिए जाते हैं और ओवरऑल क्वालिटी एक देखा जाता है, तो वो हो गया आपका क्वालिटेटिव। फिर आते हैं on the basis of phase of instruction. तो पहला है आपका प्लेसमेंट। प्लेसमेंट आपको पता ही है कि कोई भी इंजीनियरिंग एग्ज़ाम देना पड़ता है, फिर हम लोग कॉलेजेस सिलेक्ट करते हैं कौन से इंजीनियरिंग कॉलेजेस में हम लोग को जाना पड़ेगा, या फिर कोई भी कॉलेज में जाते हैं हम लोग को सबसे पहले एंट्रेंस का एग्ज़ाम देना पड़ता है। वही एंट्रेंस का एग्ज़ाम को कहा जाता है आपका on the basis of instruction. तो पहला है आपका प्लेसमेंट।
सबसे पहले सेकेंड है आपका फॉर्मेटिव। अभी तक हम लोग ने जितने भी क्वेश्चंस किए हैं उन्हें कहा जाएगा फॉर्मेटिव। अभी तक मतलब कुछ कुछ टॉपिक्स हम लोग ने पढ़ाई किया, उसके बाद उन टॉपिक्स के बारे में क्वेश्चंस को सॉल्व किया। क्वेश्चंस को हम लोग जब सॉल्व करते हैं तब क्या होता है, दो चीज़ों में हेल्प करता है। एक तो हम लोग को चैप्टर के बारे में अच्छे से नॉलेज हो जाता है, दूसरा हम लोग के मोटिवेशन लेवल को इंक्रीज़ करता है कि हम लोग सोचते हैं कि इतने चैप्टर तक हम लोग को जब समझ में आ गया हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, अब हम लोग आगे जाके भी चैप्टर के क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। तो ये हो गया आप लोग का फॉर्मेटिव। तीसरा आपका डायग्नोस्टिक। डायग्नोस्टिक में क्या होता है, जो सबसे डिफिकल्ट चैप्टर क्वेश्चंस होते हैं उनको प्रेजेंट किया जाता है। अभी तक आप लोग ने जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन ही है। डायग्नोस्टिक में क्या होता है, कुछ स्पेसिफिक टॉपिक से क्वेश्चंस दिए जाते हैं, उनसे समझा जाता है कि स्टूडेंट को किस जगह पे प्रॉब्लम है। ये सब डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस करवाने का मेरा मतलब यही है, ये नहीं कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल डिक्रीज हो जाए, पर आप लोग को समझ में आना चाहिए कि किस टॉपिक में कहाँ पर मुझे मदद चाहिए और कहाँ पर मुझे वीक है, ताकि मैं ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ सकूँ। तो ये क्या हो गया डायग्नोस्टिक, मतलब स्टूडेंट का प्रॉब्लम समझने के लिए टीचर्स क्वेश्चन देते हैं। फिर आपका समेटिव। समेटिव जैसे ये वीडियो जब ख़त्म हो जाएगा फिर आप PYQs, कोई भी साल का PYQs पिकअप करके फिर उसका आंसर सॉल्व करने का ट्राई करोगे, तब जब आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे तब आपका आएगा कॉन्फिडेंस। अभी तक आपने जो क्वेश्चन सॉल्व किए वो सिर्फ आपके डायग्नोस्टिक और फॉर्मेटिव क्वेश्चन है, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ पाए, अगर कहीं जगह पर प्रॉब्लम हो तो आप समझ पाओ। इसके बाद जाके आपको teaching aptitude जो है उनके PYQ सॉल्व करने हैं, तो वो होगा आपका समेटिव। समेटिव का मतलब क्या हो गया, टोटल जो होल है उसका पूरा एक साथ क्वेश्चंस को सॉल्व करना। फिर आते हैं on basis of nature of reference. तो पहला है हम लोग का नॉर्म रेफरेंस, फिर आ गया आपका क्राइटेरियन रेफरेंस। क्राइटेरियन रेफरेंस मतलब क्या होता है, एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया पे कोई स्टूडेंट कितना अच्छा करा है उसको देखा जाता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर क्राइटेरिया देखा गया कि मैथ में मुझे कितने मार्क्स मिले, तो मान लीजिए मैथ्स में मुझे मिले हैं आपके 70। तो ये हो गया आपका क्राइटेरियन रेफरेंस, कोई एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया यहाँ पर एग्जाम्पल ले लिया मैंने मैथ में, वहाँ पर मुझे कितना मिला है 70।
फिर आएंगे नॉर्म रेफरेंस पे। नॉर्म रेफरेंस का मतलब क्या होता है? नॉर्म रेफरेंस में आपका <clears throat> दूसरे स्टूडेंट के साथ कंपेयर कर किया जाता है। मान लीजिए मैथ में मुझे 70 मिला है और राम को मिला है आपका 90, सैम को मिला है आपका 80, टॉम को मिला है आपका 60। तो अगर नॉर्म डिफरेंस देखा जाएगा तो मेरे मैथ का जो मार्क्स है वो क्या हो जाएगा कि मुझे थर्ड हाईएस्ट मिला है, क्लास में मैथ में मुझे थर्ड हाईएस्ट मिला है। तो ये हो गया आपका नॉर्म डिफरेंस, जहाँ पर दूसरों के साथ आपको कंपेयर किया जाता है। फिर आते हैं आपके टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन पे। Types on the basis of purpose. तो डायग्नोस्टिक टेस्ट तो हम लोग ने समझ ही लिए कि प्रॉब्लम को समझने के लिए टेस्ट किया जाता है। फिर आता है आपका एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट में देखा जाता है कि आप उस काम के लिए सही हो कि नहीं। जैसे कि आप लोग अगर देखोगे तो पेपर वन जो है उसे कहा जाता है आपका जनरल एप्टीट्यूड, मतलब देखा जाता है जनरल ओवरऑल नॉलेज है कि नहीं आपके पास। यूनिट वन का नाम है आपका teaching aptitude, मतलब टीचिंग के प्रति आपका एप्टीट्यूड सही है कि नहीं, आपके इंटरेस्ट है कि नहीं, इसे देखा जाता है एप्टीट्यूड टेस्ट में। फिर आता है आपके अचीवमेंट टेस्ट। अचीवमेंट टेस्ट क्या हो गया, UGC NET का हम लोग एग्ज़ाम देंगे, हम लोगों को कितना समझ में आया है वो होगा आपका अचीवमेंट टेस्ट। फिर आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट क्या होगा, नेट का एग्ज़ाम देने के बाद जब हम लोग पीएचडी के लिए अप्लाई करोगे तो हम लोग को और एक एग्ज़ाम देना पड़ेगा पीएचडी के लिए, वो क्या हो जाएगा प्रोफिशिएंसी टेस्ट। इस सब्जेक्ट में तो ये पता है कि हम लोग सब अच्छे हैं, लेकिन कौन सबसे अच्छा है वो देखा जाता है आपके प्रोफिशिएंसी टेस्ट पे। और अचीवमेंट टेस्ट पे कितना नॉलेज है वो चेक करने के लिए लिया जाता है आपका अचीवमेंट टेस्ट। इस सब्जेक्ट के बारे में आपको कितना नॉलेज है, कितना आपने सब्जेक्ट को अपने पास अचीव किया है, उसको ग्रैब किया है। On the basis of nature of grades, तो इसमें पहला है आपका डायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है, मार्क्स में जैसे लिखा रहता है आपका सेवेंटी परसेंट मिला, एट्टी परसेंट मिला, तो ये हो गया डायरेक्ट। इनडायरेक्ट क्या होता है, इनडायरेक्ट होता है आपके जैसे ग्रेड्स दिए जाते हैं, ए बी सी, ए का मतलब है सिक्सटी, बी हो गया तो फिफ्टी, सी हो गया तो फोर्टी, ऐसे जब दिए जाते हैं मार्क्स।
तो उसे कहा जाता है आपका इनडायरेक्ट। फिर आता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम। इसको एग्ज़ाम में सी बी सी एस पी दिया जाता है। चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम का मतलब क्या है, पहले जो टीचर्स होते थे वही सिलेक्ट करते थे कि स्टूडेंट्स को क्या पढ़ना होगा, लेकिन अभी जो नया सिस्टम है वहाँ पर स्टूडेंट खुद से डिसाइड कर सकते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में उन्हें इंटरेस्ट है और वो कौन से सब्जेक्ट पढ़ाई करना चाहते हैं। तो इसमें पहले आता है आपका कोर कोर्स। कोर में मतलब जो मेनली सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं। यहाँ पर मान लीजिए आपका मैथ है। इलेक्टिव कोर्स मतलब पढ़ाई के साथ आप दूसरा कोई कोर्स जो कि आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है उसे जो आप पढ़ना चाहते हैं, ताकि आपका पढ़ाई पे भी मन रहे और आपका ओवरऑल डेवलपमेंट हो। यहाँ पर इलेक्टिव कोर्स मान लीजिए है ड्रामा। फिर है आपका डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव कोर्स। अभी आपको दूसरा और एक कोर्स लेना होगा जो कि आपके डिसिप्लिन में, यहाँ पर जैसे देखिए मैथ है, डिसिप्लिन में आपका मदद करेगा डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव कोर्स। यहाँ पर मान लीजिए आपने ले लिया अलजेब्रा। जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ये कोई रियलिटिबल सब्जेक्ट्स है या नहीं है मुझे पता नहीं है। फिर आते हैं प्रोजेक्ट पे। प्रोजेक्ट का मतलब क्या हो गया कि आप किसी चीज़ के बारे में काम करोगे ताकि आपका जो कोर्स पढ़ाई है उसके बारे में आपको और भी आइडिया लगे। यहाँ पर प्रोजेक्ट में आप करोगे, मान लीजिए इंडिया कंट्रीब्यूशन, ये हो गया आपका प्रोजेक्ट। फिर आते हैं हम जेनेरिक इलेक्टिव कोर्स। यहाँ पर आपका जो इलेक्टिव कोर्स था उसके साथ ऐसा एक कोर्स लोगे ताकि आपको इलेक्टिव कोर्स में मदद मिले। यहाँ पर मान लीजिए आपने जेनेरिक इलेक्टिव कोर्स में लिया इंडियन ड्रामा। ड्रामा जो सब्जेक्ट है उसमें आपके पूरे दुनिया के बारे में पढ़ाया जाएगा। और एक भी कोर्स लिया आपने इंडियन ड्रामा ताकि आपको इसमें मदद मिले। फिर है आपका एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्स। तो जो कोर्स कोर्स है उसके मदद के लिए आपने एक एबिलिटी को एनहेंसमेंट करने के लिए कोर्स लिया, मान लीजिए स्पीड मैथ। तो ये हो गया आपका एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्स। तो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम में पूछा जाता है कि कौन कौन से आपके सब्जेक्ट्स ले सकते हैं, तो इन्हें आप एक बार अच्छे से देख लीजिए, बस वही आपके लिए काफ़ी होगा। और एग्ज़ाम्स में तो आते ही है कि कौन से कोर्स ले सकते हैं, आपको सिर्फ टिक करना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, इसको याद करने की ज़रूरत नहीं, एक बार सिर्फ ध्यान से देख लीजिएगा। अब PYQs करते हैं। तो देखिए आपके क्वेश्चंस में ही आंसर रहेंगे। Proficiency defined area, defined area क्या है, एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया यहाँ पर। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है मोटिवेशनल, कौन से क्वेश्चन सॉल्व करने से मोटिवेशनल होता है, मोटिव।
आज का आखिरी क्वेश्चन है शायद। हम्म, आज का आखिरी क्वेश्चन है ये। इसके बाद एक टॉपिक आपका बाकी है, टॉपिक के बारे में थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देखा पूछा गया है एडवांटेज क्या है चॉइस बेस्ड सिस्टम का। तो मैंने सबसे पहले बताया था कि क्या हो रहा है, student centric, student centric education किया जा रहा है। सही आंसर क्या होगा? Option A. तो चलिए यहाँ पर चैप्टर ख़त्म होता है हम लोग का। वो जो मैं बता रहा था कि टॉपिक जो है वो आपका बाकी है, वो है teaching aptitude में आईसीटी। तो teaching aptitude में हम लोग देखेंगे बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज के बारे में पढ़ाया जाता है, तो वो सारे कोर्सेज जो है लोग पढ़ेंगे इन द चैप्टर आईसीटी। यहाँ पर हम लोग उन कोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि आपके आईसीटी में सेम चीज़ को रिपीट किया गया है, तो उससे करेंगे हम नाइन्थ February को। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप लोगों सबको थैंक यू सो मच। अगर वीडियो से कुछ भी मदद मिला हो काइंडली कमेंट कीजिएगा, इससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद जो PYQs है teaching aptitude का, उससे काइंडली प्रैक्टिस कीजिएगा, तो आपको पता ही चलेगा कि इस वीडियो को देखने के बाद और समझने के बाद आपको कितना ज़्यादा मदद मिला है। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए, और मिलेंगे फिर से 19 तारीख को। Thank you.